मांदे सहीत राज करमचारी का दर्जा दिये जाने की मांग को लेकर आंगनवाडी कारकत्रियों का धरना परदशन गुरुवार को तीसरे दिन भी जारी रहा नगर निगम इस्थित रानी लश्मी भाई पार्क में धरना रत आंगनवाडीयों का कहना था सम्मान पूर्वक जीवन यापन करने के लिए सरकार आंगनवाडी कारकत्रियों को अठारह हजार कथा सहाई काउं को दस हजार का मांदे घोशित करे और उनको राज सरकार का दर्जा दिया जाए इस सम्मान में गोरक पूर्णी उससे बात करते हुए संगठन की अध्याच गीतांजली मौर ने कहा कि इस महगाई के जमाने में मात्रिच चार हजार और पांच जार पर जीवन यापन करना बहुत मुश्किल है और हम आगनबारी कारकरतीयों को स्कीम वरकर के रूप में सरकार ने रखा है और आज तक राजज सरकार अपने तमाम कारियों को हम सब लोगों से करवाती है जैसे जंगरना है, बियलो की ड्यूटी है, ओडियप की ड्यूटी है, दवाईयों का वित्रण है, तमाम रैलियों का आयोजन है और कोई संसाधन भी नहीं मिलता उन्हीं पांस साड़े पांस जार रूपए में, आज हमें सारे रिपोर्टिंग भी करनी है, अपने संसाधन भी कट्टे करने है, तमाम मिटिंग और रैलियों में भी जाना है, और अपने जीविका भी चलानी है और सुबह 4 बजे से लेके राती 6 बजे 8 बजे तक के वर्क हम आगनबाडी कारकरतियों से ये राज्य सरकार करा रही है, इसलिए राज्य सरकार से हम अनरोग कर रहे हैं, हमारी ये डिमांड है कि हमको जीने योग्य, जो मैनुवल एक्ट के तहत कम से कम 18,000 हमारा प्रतिमा मांदेर मिलना चाहिए, और इस तरह के मांग को लेकर के तमाम कई दिनों, कई महीनों से, सालों से हमारा धर्ना प्रदशन चलता चला आ रहा है, आगनबाडी कारकरतियों साहिकाओं को पारिश्यमिक दिया जाएगा, सम्मान जनक, लेकिन अभी सिती खराब होने के नाते फ वज़ा से पूरे प्रदेश की पौने चार लाख परिवार की जो कारिकरतिया हैं, इन सब लोगों में भारी, निराशा और बेहद आकवार तारीक तक काली पटी बांग करके भी जब कारे करने पे कोई निर्डे नहीं आया, तो विबस्ता थी संगठन की, चुकि संगठन क पूरे प्रदेश कारिकरताओं पर बेहद दबाव और आगन बारियों का आक्रोश हम सब लोगों के उपर आया, इसलिए पांच तारीक से मांगों को ले करके धरना प्रदेशन कर रहे हैं, और धरने प्रदेशन का ये तीसरा दिन है आज, आगे दस तारीक तक हमारा ये का पर चलेगा और अगर दस तारीक तक सरकार के तरफ से कोई छोशनिड़े नहीं आता है, तो बिबस हो करके हम पूरे प्रदेश की आंगन बारियों सहाइकाएं लखनव के लिए कूच करेंगी, प्रदेश मुख्याला पर इको गाइडन में पहुचेंगी, जहां महा हरताल और बिशाल धरना प्रदेशन होगा,